अरे मुन्य बेटा, शुन्य बेटा, आजाओ जल्दी से, पोहा बन गया है, जल्दी आकर खालो, अरे यह लड़किया भी ना, अभी तक त्यार हुई नहीं, स्कूल के लिए लेट हो रहा है इनको, मैं इनके लिए पोहा बना दी हूँ, अब रख देती हूँ, इनका पोहा य जल्दी साथ, मैं मैं मेरे स्कूल के कपड़े नहीं मिल रहे हैं, मैं मैं मैं, अरे क्या हो मेरे बच्ची, क्यों इतना रो रहे हैं, क्यों इतना चिला रहे हैं मेरे बच्ची, ओ लो लो लो, अरे क्यों इतना रो रहे हैं, मैं मैं, पतायना, मेरे स्कूल देन नहीं मिल रहा अरे इतनी harvest बमाड़ी तुम पहले खालो उसके बाद माड़ु देते हूं यह मैं मम्न मेरे सकूरडेस यह मिल रहा मैंने आपको कितनी बार बोला मेरी अलमारी लादो- अलमारी लादो पर आप शुंते ही नहीं हो अरे बिटा, अलमारी की बाद अब कहां से आगे? मैंने कुमारे कप्रे पनी में बान कर रुखे थे अे पनी में ममी, चुहे तो कितने शारे हैं हमारे घर में अब तो को तो पता है ना, मेरे पूरे कप्रे फार दिये भी होंगे अरे मेरी बच्ची तु रो मत तु रो मत था मैं ढूंदूंगी तेरे सारे कपड़े ठीक है और ला दूंगी पहले खाना तु खाले खाना को मत थंडा का ठीक है ना मेरी बच्ची मैं प्योड़ी बच्ची अच्छा मम्मी आप मेरे कपरे डूंदो में जाकी खाना खा लेकी हो अरे वाँ कितने अच्छी खुशबू आ रही है पोहों की खुशबू आ रही है अरे वाँ कितने मज़ेदार है पोहे तो मम्मी याँ मम्मी जल्दी तर आए मम्मी अरे देया अरे देया किसे क्या हो गया है क्यों इतना छिला रही है आ रही हो शुनी बेटा आ रही हो रुको रुको अरे क्या हुआ क्यों इतना छिला रही हो मम्मी मेरे कपड़े चूहों ने फाड़ दिया अरे अरे बेटा क्या हाल कर दिया ने तो पूरा ही फार दिया, अरे अरे धुरीा मैंने तो इनको संभालकर पन्नी में बान कर रखा था, क्या पनी में अरे पनी से तकुटरी देंगे न चुए अरे मम्मी कब से बोल रही हूँ एक अल्मारी लादो अल्मारी लादो अल्मारी लाते ही नहीं आप सुनते हो ना पपा सुनते हो इतने कंजूस हो अरे बेटा तुम तो जानती ही हो ना घर में कितने सारे खर्चे है तुमारे कॉलेज की इतनी ज्यादा फीज है अब नहीं अलमारी के लिए अब कहां से लाएं बता तुम ही अरे मुझे कुछ नहीं बता मुझे नहीं अलमारी चाहिए मतलब चाहिए ही चाहिए अरे दिया अरे दिया अब क्या करें अब तो इसके पापा को बोलना ही पड़ेगा मुनी की ममी मुनी की ममी बड़ी जोरों से भूक लगी है जल्दी से खाना लगा दो अरे वह बड़ी अच्छी खुश्बू आ रही है चेर में बैठ जाता हूँ अराम से फिर अराम से पेट भर कर खाऊंगा अरे अरे मुनी की ममी जल्दी से खाना लेकर आओ अरे बबा ला रही हूँ ला रही हूँ आप भी न छोटे बच्चों की तरह करते हो ये लो खाना ये लो खालो पेट भर कर खाले न अरे भग्यवान क्या बात है इतने नाराज क्यों दीख रही हो खाना ही तो मांगा था ना सोना चांदी तो नहीं मांगा था अरे गुस्सा होनी की ही तो बात है मैं कब से आपको बोल रही हूँ अलमारी लादो, अलमारी लादो आप अलमारी ही ने ला रहे हो आज तो बड़ा बुरा बुरा हो गया आप बच्चों के कपड़े पूरे चूहों ने कुतर दिये और ना वो स्कूल जा पाई ना वो अपने फंक्शन जा पाई अब ऐसे चलता रहेगा तो कैसे चलेगा मैं कब तक पन्यों में बान बान करके इनके कपड़े रखूंगी हाँ प्लीज जिल्दी से आप अलमारी ले आए न अरे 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 ओ भाग्यवान अच्छा हुआ तुमने याद दिला दिया मैं वही सोच रहा था मैंने कुछ पैसे जमा किये है लेकिन अभी वो और भी कम पट रहे हैं और मुझे कुछ महिने लगेंगी पैसे जमा करकर अलमारी लाने के लिए मैं भी बहुत दिनों से सोच रहा हूँ अलमारी ले आओ लेकिन पैसे बचते ही नहीं सब बच्चां के फीज में कॉलिज फीज में ही खतम हो जा रहे हैं मैं भी तो कोशिश करी रहा हूँ ना अरे अरे अच्छ अच्छ ठीक है ठीक है बाबा आप अब खाना खालो फिर बाद में ये सब सुनकर तो मुझे खाना भी नहीं, खाने का मन कर रहा मेरे बेटियां बिचारी अरे पापा कितने परिशान लग रहे हैं, अरे पापा के पाश पेशे नहीं है, अलमारी खरीदने के लिए, पूरे पेशे खाना पानी में ही खतम हो जा रहे हैं मैं गुल्लक में जाकर देखती हूँ कि मेरे पास कितने पैसे हैं और जो भी जमा किये हैं वो मैं पपा को दे जूँगी और देखती हैं कि इसमें अलमारी आ सकती है या नहीं आ सकती अरे मैं अपनी गुल्लक में जाका चेक कर जी हूँ कि मेरे में कितने पैसे चमा किये हैं इसे खोलने के बार मैं अपने पापा को दे जूँगी अजिए बापरी इस में तो बड़े ही कम पैसे दिख रही है अरे इतने से तेलमारी नहीं आएगी दीदी को जाकर बटाती हूँ, दीदी से कुछ मदद मिल जाए ठीदी को भी तालमारी चाहिए ना दीदी दीदी, आपने शुना ना पापा के पाश पैशे नहीं है हाँ, मुन्नी बेटा मैंने तो सुना इसलिए मैं भी अलमारी लेने कर नहीं सोच रही है अरे अरे डीडी हम क्या करेंगे न हम ना अपने पैसे जमा करेंगे और पपा को अलमारी के लिए देंगे मेरे पास थोरे से पैसे है हम और जमा करेंगे तो हमें अपास बहुत चारी हो जाएंगे और हमेशे अलमारी खरी देंगे अरे कितना अच्छा अडिया है मुन्य बेटा तुमने तो कितना अच्छा अडिया दिया है चलो हम दोनों मिलकर पैसे जमा करेंगे और गुल्लक में दालेंगे और गुल्लक खोनने के बाद हम अल्मारी लेंगे ये बड़ा मज़ा आएगा ये चले चले पैसे जमा करते है मुन्य और शुन्य विलकर पैसे जमा करने लगते है ये जर्माने को ये ऐसे ही पैसे जमा करते करते पूरा गुल्लक बढ़ जाता है ये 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 तेखो ना मुन्य पूरे ही गुल्लक भर गया हमारे पैसे बर गे हम ले जाकर पूरे पैसे पापा को दे देंगे और पापा हमारे ले नही अलमारी देंगे चलो ये गुललक उठाकर मैं पापा को दे देती है अरे वाह हमारी नहीं अलमारी आएगी और हमारे कप्ड़ों को चुहे नहीं काटेंगे अरे मुनी की ममी अभी तक मेरे पहले पास पैसे जमा नहीं हुए है और अभी तक मैंने अलमारी नहीं लाई है हाँ हाँ वही मैं भी सोच रही थी, बरेग बहुत तिन हो गए है लेकिन हमारी गर नहीं है, बच्चे बढ़ी बुरी हालत में है पताने हु क्या सोच रहे हुंंगे, कि मा बख हुं उनके लिए एक अल्मारी भी नहीं ला सकते हाँ हाँ मैं भी बहुत परिशान था अभी तक मैं पैसे नहीं जमा कर पाया हूँ और कुछ महीने लगेंगे मुझे लगता है पापा देखो ना देखो ना देखो हम आपके लिए क्या लाए है अरे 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 इतना भारी क्या लेकर आ रही हो क्या सप्राइज है अरे बिटा क्या ला रही हो तुम क्या सप्राइज है अरे पापा आप खुजी देख लीजिए देखी देखी कितने सारे पैसे देखी तो जरा अरे बिटा इतने सारे पैसे कहां से आए इतने सारे पैसे इतने सारे पैसे बेटा कहां से लेकर आए तुम लोग कहीं चोरी वरी तो नहीं करती न अरे ममनी हम चोरी कर सकते हैं क्या बेला हम थोड़ी चोरी करेंगे हमने कहीं दिनों से अपनी पॉकिट मनी को जमा कर करके आपके लिए अलमारी के लिए पैसे जमा किये है अरे अरे मेरी प्यारी बच्चियों तुमने इतने सारे पैसे जमा कर दिये अपने पूरे खर्च खतम करके अपनी अलमारी के लिए इतने सारे पैसे जमा करे अरे वा मुझे तुम पर बहुत ही कर्व है आज ही मैं जाकर तुमारे लिए नई अलमारी लेकर आता हूँ अरे अरे देखिये न हमारे बच्चों ने कितना अच्छा किया पैसे जमा करकर आज कल के बच्चे तो कितना फाल तो खरीते हैं कितना फाल तो पैसे खर्च करते हैं देखिये न देखिये न अरे हाँ हाँ हमारे बच्चों पे हमें बहुत गर्भ है हमारे बच्चे तो बहुत अच्छे हैं पपा अलमारी को साइकल में बान कर लेकर आ जाते हैं अरे वाँ इनकी नई अलमारी आ गई शनी मुन्नी की नई अलमारी आ गई अरे मुन्नी बेटा शुनी बेटा जल्दी आओ नहीं अलमारी आ गई है देखो तो कितनी प्यारी और खुबसूरत है अरे अरे हमारी नहीं अरे कितनी खूबसूरत है अरे वाँ अरे वाँ अरे वाँ कितनी खूबसूरत है अरे वाँ अरे वाँ कितनी खूबसूरत है अरे वाँ अरे वाँ कितनी खूबसूरत है अरे अरे वाँ देखो देखो बच्चो कितनी खूबसूरत है अरे वाँ अब तुम अलमारी में अपने कपड़े रख लो अराम से ठीक है ना कितनी खुब्सूरत है ना अरे हाँ पापा आपका बहुत बहुत शुक्रिया देखाएं दोस्तों आपको कहानी पसंद रहे दो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करो बाइ अर्पेसी बचाती रहो